Hello everyone, Stuti Shukla is here to deal uh, to deal federalism chapter with you. इससे पहले हम लोग क्लास टेंथ का power sharing chapter देख चुके हैं और आगे यहाँ federalism चैप्टर पे बात करेंगे। ठीक है भैया? तो ये जो हमारा चैप्टर है इसको कम, क्या कोशिश करेंगे कि इसको हम कंप्लीट कर लें। इसमें ये वीडियो वन शॉट होगा पूरा इस चैप्टर का, ताकि आप इसको रिवीजन के लिए भी हेल्पफुल हो और एनसीईआरटी पढ़ने के लिए भी आपके लिए ये हेल्पफुल हो। तो अगर बात करें federalism वर्ड की, पहली बात तो ये चैप्टर आपको बेहतर समझ में तब तक नहीं आएगा जब तक आप, आपको power sharing की समझ नहीं होगी। तो बेहतर है कि आप power sharing वाला वीडियो जा करके देख लीजिए, उसको मैंने कायदे से पूरा उसको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन किया मैंने दो पार्ट में। federalism जो शब्द है, कभी भी हम लोग कोई भी चैप्टर शुरू करते हैं तो आप जानते हैं उसके पहले हम उसके वर्ड पे जाते हैं, वो वर्ड कहाँ से आया, उसका मतलब क्या है, फिर चैप्टर पे उतरते हैं और उसके प्रोसेस पे आते हैं। तो ये जो federalism शब्द है ये फीडस शब्द से आया है, जो कि लैटिन भाषा का एक शब्द है फीडस वर्ड, जिसका मतलब होता है ट्रीटी या कन्वेनेंट, एक समझौता, इस शब्द का मतलब होता है। और जो federalism वर्ड है वो फेडर वर्ड से भी डिराइव्ड हुआ है, जिसका मतलब टू शेयर होता है, यानी कि ये जो वर्ड है ये समझौता और शेयर उसके बेसिस पे बना हुआ है। federalism, इज्म आ रहा है, पिछले पार्ट में हमने ये भी देखा था कि एक आइडियोलॉजी है, तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि federalism एक आइडियोलॉजी है जिसमें शेयरिंग की बात की जाती है, जनरली हम ये कह सकते हैं। अगर ओवरऑल डिफाइन करने की बात की जाए तो federalism एक ऐसी आइडियोलॉजी है या एक ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें पावर सेंट्रलाइज नहीं होती, किसी एक व्यक्ति या एक इंस्टीट्यूशन के पास नहीं होती, बंटी हुई होती है, पावर का शेयरिंग हुआ होता है, यानी कि पावर सभी अलग-अलग इंस्टीट्यूशन या पार्ट्स में या अथॉरिटी को डिस्ट्रीब्यूट की जा चुकी होती है या पावर शेयर की गई होती है। ऐसे सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट या ऐसी आइडियोलॉजी को हम बोलते हैं federalism. हमेशा मैंने आपको बताया डेफिनेशन इज अ से शुरू रखिए, बेहतर होता है कि वो है क्या। तो ये या तो एक आइडियोलॉजी कह सकते हैं इसको, या कायदे से डिफाइन करना है तो सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, डायरेक्टली हम कहेंगे कि ये एक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें पावर सेंट्रलाइज्ड नहीं होती है। अब आपको इस चैप्टर में पढ़ना क्या है, आपको देखना है एग्जाम्पल उठाते हुए श्रीलंका और बेल्जियम से कि श्रीलंका में उन्होंने power sharing नहीं की थी तो कितनी बुरी स्थिति हुई थी उनकी, पूरा पढ़ा था हमने। और बेल्जियम में उन्होंने पावर शेयर कर दिया, अकोमोडेट कर दिया सिचुएशन को, तो कितनी बेहतर स्थिति बनी। मतलब हमें पता चला कि power sharing बहुत ज़रूरी होती है और जिस सरकार में, जिस सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट में पावर शेयर की जाती है उसे हम federalism कहते हैं। तो हमें उस पार्ट को बड़े ही डिटेल में यहाँ पढ़ना है। आपको याद होगा वहाँ हमने पढ़ा था vertical form of power sharing, जहाँ पे एक अलग-अलग लेवल पे गवर्नमेंट, अलग-अलग लेवल पे पावर को शेयर किया जा रहा था, आपने पढ़ा था। वही हमने आपको एग्जांपल दिया था फेडरल गवर्नमेंट। तो उस पार्ट को निकाल के पूरा आपको इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ना है।
तो इस चैप्टर में आप पढ़ेंगे क्या, एक ओवरव्यू ले लेते हैं। आप इसमें federalism के बारे में समझेंगे, फेडरल गवर्नमेंट और यूनिटरी गवर्नमेंट के बीच में डिफरेंस समझेंगे ताकि आपको फेडरल गवर्नमेंट बढ़िया से समझ में आए। उसके बाद federalism के फीचर्स क्या-क्या होते हैं, यानी क्या प्रॉपर्टीज़, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, फीचर्स होंगे, तब वो उस देश में federalism, फेडरल गवर्नमेंट होगी ऐसा पता चलेगा, या वहाँ पे federalism फॉलो हो रहा है ऐसा पता चलेगा। फिर आप देखेंगे कि क्या इंडिया फेडरल कंट्री है कि नहीं, आप फीचर समझेंगे, फिर अपने आप से तुलना करेंगे तो आप जज करेंगे कि अच्छा इंडिया फेडरल कंट्री है कि नहीं है, है तो कैसी है, या इसके बारे में पढ़ेंगे। देन आप आएंगे कि इंडिया में कैसे federalism को बेहतर किया जा रहा है, और एक आपका अंतिम टॉपिक इसमें होगा डिसेंट्रलाइजेशन, भारत में विकेंद्रीकरण पावर का। इतना आपको समझना है। तो अगर बात करें federalism की डेफिनेशन की, जैसा मैंने आपको कहा कि जो federalism का कॉन्सेप्ट है एक ऐसा, अ, पॉलिटिकल सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है जहाँ पे अलग-अलग लेवल ऑफ गवर्नमेंट में, जैसे कि नेशनल है, रीजनल है, जो अथॉरिटी है और जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उनको शेयर किया जाता है, जो पावर्स हैं, जो जिम्मेदारियां हैं उनको शेयर किया जाता है। ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को ही हम कहते हैं फेडरल, federalism, ऐसे सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को कहते हैं। अच्छा, ये जो आपकी डेफिनेशन है जनरली इसमें दी गई है, एनसीईआरटी की है, कि federalism is a system of government in which the power divided between a central authority and various constituent unit. Constituent unit मैंने आपको बताया, यानी वो देश जिन यूनिट से मिलकर बना है, चाहे वो छोटे-छोटे स्टेट हों, राज्य हों या डिस्ट्रिक्ट हों, गांव हों, कुछ भी उसके जो भी यूनिट्स हैं, सभी यूनिट्स यहाँ जनरली बात की जाती है कि उसके जो भी यूनिट्स हैं उसमें पावर बटी हो। इसको मैंने अलग से लिखा है, बोला मैंने, क्योंकि ये एनसीईआरटी की लाइन है, आप प्रेफर करिए, समझ रहे हैं, लगभग वही बात मैंने कही, लेकिन प्रेफर करिए कि आप एनसीईआरटी वाली लाइन ही अपने आंसर में पहले लिखें। अच्छा, जब federalism की डेफिनेशन की बात आती है तो कई ढेर सारे पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं या जो अलग-अलग स्कॉलर्स हैं वो अलग-अलग व्यू देते हैं, अ, अलग-अलग डेफिनेशंस देते हैं, लेकिन कंक्लूजन यही निकलता है कि is a system of government in which power is shared, यानी पावर जो है एक ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट जिसमें पावर जो है बटी हुई है, कंक्लूजन यही निकलता है। इसकी बड़ी खूबसूरत डेफिनेशन है एक जो, अ, के सी वियर साहब ने प्रोबेबली दी है, जो कि मुझे भी काफ़ी बेहतर लगती है सभी से, और हम इसको आप देखते भी हैं कि आपके नोट्स में हमेशा लिखवाते हैं। Federalism is an ideology of diffusion and fusion of power. थोड़ी सी ऊंची बात है ये कि जो federalism है वहाँ पे पावर को डिफ्यूज़ किया जाता है, यानी बांटा जाता है, शेयर किया जाता है, लेकिन फाइनली उसको फ्यूज़ किया जाता है, यानी कि उसकी वजह से पावर का फ्यूज़न दिखाई देता है हमको। ये डेफिनेशन में कहा जा रहा है। ये काफ़ी बेहतर डेफिनेशन है, आप ऐड करने के लिए अपने आंसर में लिख सकते हैं। बाकी आपके लिए सबसे परफेक्ट कौन सी है, यही है। ये एक आइडियोलॉजी है या एक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें पावर शेयर की गई है। अब बात आती है कि फेडरल गवर्नमेंट के फीचर्स क्या-क्या हैं, या हम उसको कंपेयर करके यूनिटरी से कंपेयर करें। अच्छा, फेडरल फेडरल कर रहे हैं तो फिर यूनिटरी क्या है या कैसा सिस्टम होता है, इसको समझते हैं।
तो यहाँ पर बात आती है फेडरल गवर्नमेंट और यूनिटरी गवर्नमेंट के डिफरेंस की। आप इसको अलग से भी समझ सकते हैं। एक लाइन में समझें जनरली तो आप बताएंगे कि फेडरल गवर्नमेंट यानी जहाँ federalism है, संघवाद है, वहाँ पे पावर किसी भी दशा में केंद्रित नहीं होगी, किसी एक इंस्टीट्यूशन, किसी एक व्यक्ति के पास केंद्रित नहीं होगी, सेंट्रलाइज नहीं होगी। यूनिटरी यूनिटरी गवर्नमेंट में वो पावर केंद्रित होगी, सेंट्रलाइज्ड होगी, यानी कि जो नेशनल अथॉरिटी है या कोई भी स्टेट है उसका जो एक इंस्टीट्यूशन है या एक व्यक्ति है वो पावरफुल होगा, उसके पास पूरी पावर सेंट्रलाइज्ड होगी, वो अथॉरिटी होगा, सेंट्रल अथॉरिटी होगा वो। ऐसी गवर्नमेंट को कहते हैं यूनिटरी गवर्नमेंट। लेकिन जहाँ पावर बटी हुई रहती है उसे हम क्या कहते हैं, फेडरल गवर्नमेंट कहते हैं। ये नॉर्मल बात है, लेकिन कुछ फीचर्स हैं अलग-अलग जिसकी वजह से आप समझ पाएंगे कि किसी कंट्री में federalism है कि नहीं है, है तो कितना है, बेहतर है, परफेक्टली है कि कैसा है। पहली बात तो ठीक है भैया, जो पावर है जो मैंने आपको बताया सेंट्रल और रीजनल गवर्नमेंट में डिवाइड होगी। यहाँ पर क्या है भैया, जो आपकी पावर है वो केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही होगी, ठीक बात है, एक ही लेवल ऑफ गवर्नमेंट के पास होगी, यानी जो भी वहाँ पर केंद्र में होगा उसी के पास होगी। दूसरी बात है, यहाँ पे स्टेट की पावर और सेंट्रल की पावर बराबर ही होती है। मैंने आपको पिछले में बताया था, सब्जुगेट नहीं होता कोई यहाँ पर, जवाबदेह नहीं होती रीजनल गवर्नमेंट कि उनके अंडर में काम कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, या वो जो कहेंगे उनका डिसीजन हावी होगा, ऐसा कुछ नहीं है। वो अपनी जगह और वो अपनी जगह, दोनों की पावर बराबर होती है फेडरल गवर्नमेंट में, किसकी, स्टेट की और सेंटर की। रीजनल गवर्नमेंट की अपनी खुद की पावर है, वो आंसरेबल नहीं होते हैं, सब्जुगेट नहीं होते हैं, जवाबदेह नहीं होते हैं कि वो ये काम किस लिए कर रहे हैं। उनकी अपनी समझ है, उनके अपने एरिया में उनका जुरिस्डिक्शन है, अधिकार है, अथॉरिटी है, वो उस वजह से वहाँ करते हैं, उनका अधिकार है वहाँ पे। ध्यान देंगे फेडरल गवर्नमेंट में ज़्यादातर कॉन्स्टिट्यूशन क्या होते हैं, रिटर्न होते हैं। क्या मैम अनरिटन भी होते हैं क्या? और क्या, कॉन्स्टिट्यूशन दो प्रकार के होते हैं, रिटर्न, अनरिटन। तो जो फेडरल गवर्नमेंट है वहाँ पे ज़्यादातर कॉन्स्टिट्यूशन कैसे होते हैं, रिटर्न ही होते हैं। रिटर्न इन द सेंस किसी एक बुक में, किसी एक फाइल में उसको सब इकट्ठा करके और कंपाइल करके रखते हैं एज अ बुक फॉर्म में। लेकिन कहीं पर कुछ देशों में अलग-अलग कॉन्फ्रेंसेस का डिटेल रखते हैं, केवल बिल्स का डिटेल रखते हैं, उनको कंपाइल नहीं करते हैं। तो इस, इस तरीके से हम उसे अनरिटन कह देते हैं, इसीलिए ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन अनरिटन है। तो ठीक है भैया, तो ध्यान देंगे आप क्या रिटर्न होता है फेडरल गवर्नमेंट में कॉन्स्टिट्यूशन, यहाँ रिटर्न भी हो सकता है और अनरिटन भी हो सकता है। एक बात और ध्यान दीजिए, डबल सिटीजनशिप होती है फेडरल गवर्नमेंट में, यानी आप स्टेट की सिटीजनशिप अलग, जिस स्टेट में रह रहे हैं जो भी आपका रीजनल लेवल है उसकी सिटीजनशिप अलग, नागरिकता, और आपके सेंट्रल की नागरिकता अलग, डबल सिटीजनशिप। यूनिटरी में ऐसा कुछ नहीं होता, एक ही होती है। federalism में इंडिपेंडेंट जुडिशियरी है, जुडिशियरी बीच में काम करेगी, दोनों के पक्ष को सुनेगी अगर कभी ऐसा कोई विवाद होता है तो। जुडिशियरी पे किसी का कोई दबाव नहीं है, ना ही सेंट्रल का ना ही स्टेट का, क्योंकि दोनों भाई बराबर हैं, किसी का कोई दबाव नहीं। लेकिन यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं है, इंडिपेंडेंट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। ये कुछ बेसिक डिफरेंस है यूनिटरी गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट में।
फेडरल गवर्नमेंट में पावर शेयर होगी, सेंट्रल अथॉरिटी कोई नहीं होगा, डबल सिटीजनशिप होगी, जुडिशियल इंडिपेंडेंट होगी, कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न होगा। लेकिन यूनिटरी में एक ही के पास पावर होगी, सेंट्रलाइज्ड होगी, कॉन्स्टिट्यूशन रिटर्न भी हो सकता है, अनरिटन भी हो सकता है, जुडिशियरी इंडिपेंडेंट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। नहीं भी हो सकती है का सेंस है कि प्रैक्टिकली एक आदमी डोमिनेट कर रहा है, उसी का छत्र राज है, तो जरूरी नहीं है कि जुडिशियरी इंडिपेंडेंट हो ही, उनके अंडर में होगी। ठीक है, तो ये किसके फीचर्स थे? यूनिटरी के फीचर्स थे। ठीक है, हमको लगभग लगभग बात आपको समझ में आई होगी कि फेडरल गवर्नमेंट क्या है और यूनिटरी गवर्नमेंट क्या है। फर्क से हमें चीज़ें ज़्यादा बेहतर समझ आती हैं। अब अगर अलग से बात करें फीचर्स की, कि भैया इस मुद्दे को जरा आप थोड़ा गौर से देखिएगा तो एकदम घूर घूर के समझिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और federalism के समझ के लिए भी ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में लॉन्ग आंसर भी आता है इससे और शॉर्ट भी आता है। लॉन्ग में पूरा डिटेल में आपको लिखना होता है, शॉर्ट में थोड़ा सा पॉइंट लिखने होते हैं। तो भैया आपको देखना है कि federalism के फीचर क्या-क्या होते हैं, यानी कौन सी स्थितियां होंगी तो हम कहेंगे कि यहाँ पे, अ, federalism है या फेडरल गवर्नमेंट है। सबसे पहली बात, सरकार के एक, अ, के दो या दो से ज़्यादा लेवल होंगे, मोर देन टू और more than tiers of the government, यानी जो सरकार है उसके दो या दो से ज़्यादा लेवल होंगे, टायर्स होंगे। यानी एक ही व्यक्ति सेंट्रलाइज, एक ही इंस्टीट्यूशन या एक ही लेवल नहीं होगा सिर्फ पावर को सेंट्रलाइज किए हुए, जहाँ पे पावर सेंट्रलाइज्ड होंगी, सॉरी, वो अलग अलग पार्ट में बटी होनी चाहिए, चाहे दो चाहे तीन या उससे ज़्यादा, मेन लेकिन दो है, दो होनी चाहिए। दूसरी बात है कि अलग अलग जो टायर्स हैं, जो उनकी गवर्नमेंट है, वो गवर्न करेगी सेम सिटीजन्स को, लेकिन सबके जुरिस्डिक्शन अलग होंगे। तो ये दूसरा वाला थोड़ा सा समझने लायक है। ये ये कह रहा है कि जो सिटीजन्स हैं एक जगह के, उन पे अलग-अलग जो गवर्नमेंट है, भाई लेवल आपने कर दिया तो यानी कि दो तीन लेवल हो गए, अलग-अलग जो लेवल है गवर्नमेंट का वो उन पे रूल तो करेगी, लेकिन सबका जुरिस्डिक्शन अलग-अलग होगा। बताते हैं इसको अलग से स्पेसिफिक मैटर्स का। ये बोला जा रहा है कि मान लीजिए अगर कोई एरिया है, इस एरिया में सिटीजन्स हैं, इस एरिया में लोग रह रहे हैं, ठीक है भैया, ये बोला जा रहा है कि इस एरिया में लोग रह रहे हैं, इस एरिया में जो लोग रह रहे हैं, सपोज हम लोग हैं, प्रयागराज के लोग हैं, तो हम पे जो ये हमारी, अ, लोकल गवर्नमेंट है, जो म्यूनिसिपल, अ, मेयर होंगे आगे, हम उनके भी अंडर पे हैं, पॉलिटिकली, पॉलिटिकल हेड है जो हमारे, उनके अंडर में भी हम हैं, हम स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में भी हैं और हम सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में भी हैं। तीनों तो हम पे रूल कर सकते हैं ना, तीनों पे तो हम पे, अ, रूल्स इम्पोज कर सकते हैं कि आपको ऐसा करना है या आप उनके अंडर में हैं, सही बात है कि नहीं? लेकिन तीनों का दायरा अलग-अलग होगा, जुरिस्डिक्शन अलग-अलग होगा। ये जुरिस्डिक्शन शब्द बार-बार क्या आ रहा है, देखो जुरिस्डिक्शन एक एरिया होता है, अ, मतलब ऐसे वो एरिया नहीं, अ, जगह वाला एरिया नहीं, एक एरिया है लीगल अथॉरिटी का। अथॉरिटी मतलब क्या होता है, मैंने एक बार आपको बताया था, पावर और अथॉरिटी में फ़र्क होता है, है ना। जब पावर कंप्लीटली, अ, उसके, अ, रिस्पॉन्सिबल हो जाए या लीगलाइज्ड हो जाए, तब हम उसे अथॉरिटी कहते हैं। जैसे एग्जांपल दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। जैसे आपके स्कूल में कोई सीनियर है, ठीक है, आए आपको, आपको मार के चल दिए, सीनियर है आप सम्मान करेंगे इट्स ओके, पर आपको मार थोड़ी देंगे, उनके पास ताकत है, वो मार दिए, पावर है उनके पास, है ना। मारेंगे आपको आकर के, बताइए सीनियर है तो आप सम, आपको सम्मान करना चाहिए, नो डाउट, लेकिन ज़बरदस्ती थोड़ी आपके साथ खेलते हुए चले जाएंगे वो। आप कंप्लेन कर सकते हैं उनके, उनके पास पावर है आपको मारने के लिए, अथॉरिटी नहीं है। लेकिन टीचर के केस में हो जाता है, अब उस तरीके नहीं जाइएगा, मतलब टीचर ने आपको, आपको पनिश कर दिया, एक स्टिक मार दिया, आप वो किसी क्लास में पढ़ रहे हैं, आपने वर्क नहीं कंप्लीट किया, तो उनके पास अथॉरिटी है कि आपने ये वर्क नहीं किया तो हमने आपको इसके लिए छोटा सा पनिशमेंट दिया उनके दायरे के अंदर जितनी उनकी अथॉरिटी है। देन वहाँ पे क्या है, वो पावर लीगलाइज्ड है, ठीक है, अथॉरिटी है उनके पास। आप कोई गलत काम करेंगे सड़क में तो पुलिस आपको पनिश करेगी, because they have authority, legal power है उनके पास। समझ रहे हैं कि नहीं आप? तो ज्यूरिसडिक्शन एक निश्चित एरिया होता है कि भाई ये ये काम करेंगे तो इनके लिए हम इनको पनिश करेंगे, हम जिम्मेदार होंगे, ये इस एरिया में कुछ करेंगे तो इसके लिए हम जिम्मेदार होंगे। ये बात अलग-अलग कैसे हो रही है, आप लिस्ट पढ़ाएंगे हम आपको, union list, state list, concurrence list, तो ज़्यादा बेहतर समझ पाएंगे। लेकिन मोटा मोटी समझिए, एक बेसिकली समझिए कि आप किस एरिया में आपका अधिकार हम पे है या हमारा किस एरिया पे आपका अधिकार है, ये ज्यूरिसडिक्शन तय करता है। देखिए एग्जांपल, इस एरिया में सब लोग रह रहे हैं, सिटीजन्स हैं। अगर हमको एजुकेशन के लिए कुछ, अ, अ, बात रखनी है, हमको फॉरेन अफेयर्स, मान लीजिए, अ, अगर कोई हमको, अ, वीज़ा बनवाना है अपना, या कुछ हमें फॉरेन अफेयर्स से रिलेटेड मैटर रखना है, हम I R में कोई, अ, उसके पोस्ट पे जाना चाहते हैं, डेलीगेट्स के पोस्ट पे, या जो भी फॉरेन अफेयर्स रिलेटेड मैटर है, तो आप यूनियन गवर्नमेंट से कंसल्ट करेंगे या वहाँ पे जाकर के अपनी बात रखेंगे। स्टेट गवर्नमेंट में, लोकल स्टेट गवर्नमेंट में बेसिक चीज़ें आती हैं, इरीगेशन वगैरह वाले जितने आते हैं, और नीचे आएंगे लोकल गवर्नमेंट है। यानी हर सरकार का, हर लेवल ऑफ गवर्नमेंट का आप पे जुरिस्डिक्शन यानी कि लीगल अथॉरिटी का जो एरिया है वो अलग-अलग है। हैं तो सेम सिटीजन, लेकिन इनका, इन पे सबका अलग-अलग अधिकार और अलग-अलग जिम्मेदारियां हैं। इस बात को आप समझने की कोशिश करिए जरा, क्योंकि ये सारी लिंक्ड बातें हैं। जो अलग-अलग टायर्स हैं गवर्नमेंट का, वो सेम सिटीजन्स को गवर्न करते हैं, लेकिन हर टायर का अपना जुरिस्डिक्शन होता है कुछ स्पेसिफिक मैटर्स के लिए, कुछ स्पेसिफिक मैटर्स के लिए उनका एरिया होता है लीगल अथॉरिटी का, चाहे वो लेजिस्लेशन के लिए हो, चाहे वो टैक्सेशन के लिए हो, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए हो, प्रशासन के लिए हो। ठीक है भैया, कुछ कुछ बात समझ में आई। अब इसी से कनेक्ट है तीसरी बात कि जो जुरिस्डिक्शन है वो कौन सा किसका होगा, ये कैसे पता चलेगा। पहले हमने क्या बोला, हमने बोला कि अलग-अलग टायर्स ऑफ गवर्नमेंट होंगे। फिर हमने कहा कि अलग-अलग टायर ऑफ गवर्नमेंट तो होंगे, लेकिन सेम लोगों पे अलग-अलग एरिया पे उनका अधिकार होगा। हर एक ही बात पे तीनों लोग आके नहीं पनिश करने लगेंगे, एक ही लोग बात पे आके तीनों लोग नहीं जिम्मेदार हो जाएंगे। अलग-अलग लेवल है, अलग-अलग लीगल अथॉरिटी का एरिया है। अब ये लीगल अथॉरिटी किसकी क्या है ये हमें कैसे पता चलेगा, तो ये सारी बात कहाँ लिखी हुई है, कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाई कर दी गई है। भैया बाद में झगड़ा वगड़ा करने कोई विवाद का कोई स्पेस ना छोड़ा जाए, तो ये बातें पहले ही फिक्स कर दी गई है। कहाँ पे, संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में फिक्स कर दी गई है। चलो ये भी ठीक है, मान लो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंड कर दिया गया बाद में, नहीं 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 नहीं, फिर सुनिए, जो फंडामेंटल प्रोविजन है power sharing का, जो फंडामेंटल प्रोविजन होगा कॉन्स्टिट्यूशन का power sharing से रिलेटेड या ऐसा भी है, उसको यूनिलेटरली नहीं किया जा सकता, उसको केवल एक ही लेवल गवर्नमेंट की नहीं कर सकती। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि मान लीजिए जो पार्लियामेंट है उसने कोई नया रूल बनाया कि स्टेट गवर्नमेंट की पावर को हमको कम करना है, या इस अधिकार को भी, इस क्षेत्र को भी, ये जो मैटर है इसको भी अब अब सेंट्रल गवर्नमेंट अपने हाथ में लेती है, स्टेट गवर्नमेंट को इससे बाहर करती है। तो ऐसा हो सकता है कि सभी लोग एग्री हो जाए और बिल पास हो जाए, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट में भी ये बात जानी चाहिए, वहाँ से भी ये रेटिफाई होना चाहिए, वहाँ पे भी ये बिल पास होना चाहिए, तभी वो प्रोविज़न में, फंडामेंटल प्रोविज़न में चेंज होगा। ये बात भी फिक्स की गई है। किसका किस पे पावर है वो संविधान में लिखा है। संविधान में भी अमेंडमेंट नहीं होगा जब तक बायलेटरल उस पर चेंज नहीं होगा, यानी सिर्फ और सिर्फ एक ही लेवल जो होगा गवर्नमेंट का वो नहीं तय करेगा किस पे अमेंडमेंट करना है फंडामेंटल प्रोविजन पे। ठीक बात है, ये भी व्यवस्था अच्छी हो गई। लेकिन मान लीजिए तब भी ऐसा कभी कोई स्थिति हुई, इतने सब व्यवस्था के बाद सबका लेवल अलग अलग है और ये लेवल बताया गया है कि आप स्पेसिफिक मैटर्स में ही इंटर इंटरफेयर करेंगे, वो स्पेसिफिक मैटर्स भी कॉन्स्टिट्यूशन में बताए गए हैं, चेंज भी आप नहीं कर सकते हैं। इन सब के बावजूद भी अगर कोई वाद विवाद हुआ या थोड़ा उन पे मैटर हुआ तो उसके लिए अंपायर किसको बनाया जाएगा? कोर्ट को। जिन लेवल ऑफ गवर्नमेंट का मुद्दा होगा उनके सुप्रीम कोर्ट को। जैसे मान लीजिए लोकल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में हुआ तो हाई कोर्ट उसको सलटाएगी, और स्टेट गवर्नमेंट और नेशनल लेवल के बीच में कोई विवाद किसी प्रकार का हुआ तो उस पर सुप्रीम कोर्ट किसका काम करता है? अंपायर का काम करता है। रुको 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 भाई, हम बताएंगे क्या हो रहा है यहाँ पे, इनको क्या प्रॉब्लम है, आपकी क्या समस्या है, आपकी क्या समस्या है, उसको कंक्लूड करेगा कौन? सुप्रीम कोर्ट। ठीक है भैया, तो ये सारे क्या है, फीचर्स है किसके? federalism के। बात समझ में आई क्या? और कुछ चीज़ें हैं, हाँ ये फाइनेंशियल ऑटोनॉमी की बात है। अब आपने लेवल अलग अलग कर दिया, स्टेट गवर्नमेंट अलग कर दिया आपने, सेंट्रल गवर्नमेंट अलग कर दिया, अलग अलग पावर्स दे दी उनको, अलग अलग उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के क्षेत्र फिक्स कर दिए गए। ठीक है, पैसा भी तो लगेगा, पैसा भी तो लगेगा। मुझे एक क्षेत्र दे दिया जाए, आपको इसको डेवलप करना है, ऐसे ही डेवलप हो जाएगा? पैसा लगेगा, फाइनेंशियल ऑटोनॉमी भी तो होनी चाहिए। अब मान लीजिए पैसा ऊपर से आ रहा है किसी काम के लिए, अब मैं उसको अपने हिसाब से, मुझे एग्जाम्पल जैसे देते हैं, मान लीजिए किसी गाँव में खेती के लिए ठीक ठाक है व्यवस्था, पानी की व्यवस्था है, इरिगेशन के लिए नहरें वगैरह हैं, नदियाँ हैं, है ठीक है। अब सरकार ऊपर से पैसा भेज रही है कि नहीं इरिगेशन के लिए ट्यूबवेल वगैरह लगवाने के लिए पैसा भेजो सबको, जा रहा है। और यहाँ गांव का आदमी कहना चाह रहा है अरे ठीक है हमारे यहाँ इरिगेशन की व्यवस्था, स्कूल बनवाओ हमारे यहाँ, हमारे यहाँ हॉस्पिटल नहीं है, हॉस्पिटल की बात करो। यानी ये लोकल गवर्नमेंट का एग्जाम्पल हो रहा है, लेकिन यहाँ पे पैसे की बात आ रही है ना कि कहाँ खर्च करना है। तो ये हुआ भाई कि जो फाइनेंशियल ऑटोनॉमी है वो भी हर लेवल को दीजिए, वो अपने हिसाब से करें। जब रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है, जब वो जिम्मेदारी उनकी है पूरी, जब उन्हें ही अधिकार भी उनका है, तो उनको फाइनेंशियल ऑटोनॉमी भी प्रोवाइड करनी होगी। यानी सरकार का भी नेशनल लेवल पे भी बजट होगा और स्टेट लेवल पे भी बजट होगा, ऐसा स्पेसिफाई किया गया है। फिर भैया देखिए, ये इस बात को समझिएगा जरा कि दो ऑब्जेक्टिव होते हैं, मोटिव होते हैं federalism के, फेडरल गवर्नमेंट के। कई बार शॉर्ट आंसर में पूछता है ये क्वेश्चन कि दो ऑब्जेक्टिव क्या हैं। पहली बात क्या है, यूनिटी को प्रमोट करना, और दूसरे टाइप रीजनल, दूसरे समय रीजनल डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करना। देखिए यूनिटी को प्रमोट करना मतलब कि अच्छा आप गुजरात में नवरात्रि मना रहे हैं, अच्छा आप महाराष्ट्र में गणेश पूजा हो रहा है, ठीक है, लेकिन हम सब लोग भारत देश के वासी हैं, यूनिटी मेंटेन होनी चाहिए, एक फ्रैटर्निटी की भावना होनी चाहिए, सौहार्द होना चाहिए, एक दूसरे के प्रति प्रेम होना चाहिए और एक एकता बनी रहे, इसके लिए federalism काम करता है। आप हैं, आप हैं, आप हैं, लेकिन सबको जो है साथ में लेकर चलना है, तभी तो ऐसी गवर्नमेंट है। साथ ही रीजनल डाइवर्सिटी को भी अकोमोडेट रखे, एडजस्ट रखे, उसके हिसाब से सेट रखे। अब ये नहीं कि है तो हम डेवलपमेंट हो रहा है तो चीज़ें नई चीज़ें आ रही हैं, या फिर इंडिया में जो नॉर्दर्न एरिया है वहाँ ज़्यादा किसी कोई कल्चर है वो ज़्यादा डोमिनेंट है तो उसी को पूरे इंडिया में कर दें, ऐसा नहीं, नहीं, नहीं। आप पोंगल मनाइए, आप ओनम मनाइए, आपको जो फेस्टिवल मनाना है, आप जैसे कपड़े पहनना है, आपका जो कल्चर है उसमें रहिए, डाइवर्सिटी को अकोमोडेट रखिए, बढ़िया बात तो है, ज़्यादा लोग रहिए बेहतर है। उसके साथ साथ यूनिटी को मेंटेन रखना है, ये federalism का काम है। बहुत सरल नहीं होता है ये काम, मुश्किल होता है। federalism की ये ड्यूटी होती है कि जो अलग अलग लेवल पे रीजनल लोग हैं उनकी डाइवर्सिटी भी मेंटेन रहे और यूनिटी भी मेंटेन की जाए। यानी आप मना रहे हैं नवरात्रि, मनाइए बढ़िया एकदम से, जो आपका ड्रेस है चनिया चोली पहने गरबा खेलिए, वेरी गुड। आप इधर छठ मन रहा है, ठीक है, सबकी अपनी रीजनल डाइवर्सिटी है, लेकिन प्रेम भावना के साथ यूनिटी भी मेंटेन होनी चाहिए। सही बात है कि नहीं? सही बात है। ये ऑब्जेक्टिव है ये किसका? फेडरल गवर्नमेंट का, federalism का। अच्छा, आइडियल फेडरल सिस्टम क्या होता है? जहाँ पे म्यूचुअल ट्रस्ट हो, जहाँ पे म्यूचुअल ट्रस्ट हो और लोग एग्रीमेंट के साथ एक दूसरे के साथ प्रेम भावना से रहें। म्यूचुअल मतलब होता है जहाँ दोनों तरफ से हो, दोनों तरफ से रिस्पेक्ट, दोनों तरफ से प्रेम, दोनों तरफ से एक कोऑपरेशन की भावना हो, ये federalism का मोटिव होता है। एक आइडियल federalism होता है जहाँ पर दो जो, जो भी लेवल है, लेवल नहीं कहेंगे, जो लोग हैं यहाँ पर रह रहे हैं उनके बीच में एग्रीमेंट की भावना हो, या कह लीजिए कि म्यूचुअल रिस्पेक्ट हो एक दूसरे के प्रति, म्यूचुअल ट्रस्ट की भावना को डेवलप करना ही इसका काम होता है। एक आइडियल फेडरल वही होता है जो ऐसा काम करता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि फेडरल गवर्नमेंट कितना ज़रूरी है डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करने और यूनिटी को प्रमोट करने के लिए। और आइडियल पूछा जा सकता है आपसे वन, वन लाइनर में भी कि आइडियल फेडरल सिस्टम कैसा होता है या उसका लक्ष्य क्या है कि म्यूचुअल ट्रस्ट की भावना हो और जो लोग साथ में रह रहे हैं एग्रीमेंट के साथ रह रहे रह रहे हों। ठीक बात है भैया। तो ये फीचर्स हैं federalism के। एक बार हल्का हल्का देख लिया जाए क्या फिर से। दो या दो से ज़्यादा टायर्स हो गवर्नमेंट के, दो या दो से ज़्यादा टायर्स तो हो, एक ही लोग सिटीजन का, सिटीजन्स एक ही हो, लेकिन उन पे जुरिस्डिक्शन का लेवल अलग अलग हो, जो एरिया है लीगल अथॉरिटी का, अधिकार का, वो अलग अलग होगा। ठीक है भैया, अलग अलग होगा। ये कहाँ लिखा है? संविधान में अलग अलग लिखा है, लड़ाई मत करिए। संविधान में लिखा है लेकिन कोई चेंज कर दिया तो कोई नहीं चेंज करेगा, यानी दोनों लेवल जब एग्री होंगे तभी चेंज होगा, सिर्फ पार्लियामेंट नहीं कर देगी, एक ही लेवल नहीं कर देगा यूनिलेटरली। ठीक है, फिर भी मान लीजिए लड़ाई झगड़ा हो गया किसी बात पे, कुछ विवाद हो गया, तो सुप्रीम कोर्ट है वो अंपायर का काम करेगा। ठीक है भैया, पैसा सबको पहुंचेगा, फाइनेंशियली ऑटोनॉमी है, दोनों को बजट मिलेगा डेवलपमेंट के लिए उनके उनके दायरे से। और federalism का ऑब्जेक्टिव क्या है कि रीजनल डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया जाए और यूनिटी को भी प्रमोट किया जाए। तो ये फीचर्स होते हैं federalism के। अच्छा, मतलब जहाँ ऐसी चीज़ें हमको देखने को मिलती है वहाँ पे federalism है। मुद्दा आता है क्या इंडिया federalism, फेडरल गवर्नमेंट है, इंडिया में federalism है? तो देखते हैं भैया। देखिए हम थोड़ा तेज चल रहे हैं ताकि हम कोशिश करके cover कर दें इसको, आपके लिए रिवीजन के लिए बेहतर है। अच्छा, इंडिया फेडरल कंट्री है कि नहीं, ये देखने से पहले फेडरेशन का टाइप भी हमको देखना है कि फेडरेशन भी दो टाइप के होते हैं। फेडरल गवर्नमेंट जहाँ पे है, जो federalism की भावना है जहाँ पे, तो फेडरेशन दो टाइप के होते हैं। एक होता है कमिंग टुगेदर, एक होता है holding together federation. Coming together, holding together, ये दोनों क्या होता है? ये दोनों फॉर्मेशन के बेसिस पे होते हैं। जैसे होता है ना, हमने आपको पढ़ाया है कि कैटेगरी डिवाइड करते हैं किसी बेसिस पे करते हैं। कोचिंग में कितने बच्चे हैं क्लास वाइज देखा जाए तो नाइन्थ के हैं, टेंथ के हैं, इलेवंथ के हैं, ट्वेल्थ के हैं। ट्वेल्थ का सेक्शन ए, सेक्शन बी, इलेवंथ का section A, section B, class wise. Gender wise male है, फीमेल है, एबिलिटी वाइज उसको नहीं बोलेंगे। <laughs> तो ऐसे जैसे यहाँ पर आ, मैंने आपको एग्जांपल दिया, मान लीजिए ये स्टेट है, ये स्टेट है, ये स्टेट है, ये स्टेट है, मैनी मैनी स्टेट, मान लीजिए इतने स्टेट हैं, ठीक है, किसी एरिया में अलग अलग स्टेट हैं। इन्होंने फिर फाइनली छोटे छोटे थे तो भाई देखिए बेहतर वर्क करने के लिए ठीक नहीं होता है, तो इन्होंने फैसला किया कि हम सब लोग इकट्ठा होकर के एक बड़ा स्टेट बनाएंगे, एक बड़ा देश बनाएंगे। किसी दशा में इन लोगों ने ऐसा ऐसा सोचा कि अब हम मिल के क्या करेंगे, एक स्टेट बनाएंगे, हम लोग बड़ा स्टेट बनाएंगे मिलजुल के, ठीक है। तो ऐसी दशा में ये जो हुआ इसको बोलते हैं कन्फेडरेशन। इसको क्या बोलते हैं? कन्फेडरेशन, या बोलते हैं हम लोग coming together, coming together federation बोलते हैं। किसको? इसको बोलते हैं हम लोग कमिंग टुगेदर फेडरेशन। इसको हम लोग बोलते हैं कमिंग टुगेदर फेडरेशन। ठीक है भैया, अभी इसके बारे में समझते हैं। लेकिन एक और बात हो सकती है कि एक स्टेट था बड़ा सा, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन बढ़िया हो सके और इसका क्या कह सकते हैं, एग्जीक्यूशन बेहतर हो सके, प्रॉपरली वर्क कर सके, इसके लिए हम इसको पार्ट में डिवाइड करने का फैसला करते हैं कि चलो भाई हमारा ये एक स्टेट तो है, लेकिन हम क्या करते हैं इसके अंदर डिवीज़न कर देते हैं पावर्स का, या फिर आप कह लीजिए कि एरिया का, जहाँ पे सबके अलग अलग लेवल पे काम बांट दिए जाएं ताकि एडमिनिस्ट्रेशन ईजी हो जाए। इसको बोलते हैं होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन। देखो बाबू, यहाँ पर भी अलग अलग स्टेट हैं, इनके पास पावर है, सबके पास, स्टेट के पास, ये सब मिल गए हैं। एक एक जो है इनके ऊपर सेंट्रल अथॉरिटी भी कोई होगी, बराबर होगी, लेकिन आप पढ़ के आए कि federalism में पावर बराबर होती है, समझिएगा। लेकिन ये लोग कोऑपरेट करके एक बन गए ताकि बड़ा हो सके स्टेट, डेवलपमेंट के लिए आगे बेहतर रहता है, कोई एक बड़ा देश हो सके, ऐसा इसलिए इन्होंने फॉर्म किया। तो ये कैसा फेडरेशन है? कमिंग टुगेदर फेडरेशन है। यहाँ एक ही स्टेट था, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन बेहतर हो सके तो छोटे छोटे स्टेट में इसको अलग अलग डिवाइड कर दिए, एडमिनिस्ट्रेशन बढ़िया हो सके, तो ये होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन हो गया। दोनों सेम है, लेकिन दोनों बने कैसे हैं इस बात पे दो टाइप है, एक कमिंग टुगेदर और दूसरा क्या है, होल्डिंग टुगेदर। तुमको क्या ध्यान रखना है, बस इतना ध्यान रखना है कि ये जो होल्डिंग टुगेदर है ना सर, ये जो होल्डिंग टुगेदर है ना, होल्डिंग टुगेदर में जो सेंट्रल पावर है, उस जो सेंट्रल अथॉरिटी है उसके पास पावर थोड़ी ज़्यादा होती है इनके तुलना में। तो सेंट्रल अथॉरिटी उसके पास पावर थोड़ी ज़्यादा होती है। दूसरी बात, यहाँ जो अलग अलग लेवल हैं, ये जो अलग अलग पार्ट हैं, ये इनके पास भी वेरी हो सकता है। इसके पास किसी दशा में ज़्यादा पावर हो, इसके पास कम हो, यानी वही होता है जो स्पेशल प्रोविज़न दे हमारे यहाँ इंडिया में चलता है, स्टेट्स को देते हैं, बात कर रहे हैं उस पर। लेकिन इसको आप समझिए, कमिंग टुगेदर कैसे फॉर्म हुआ, आपने देखा छोटे छोटे स्टेट थे वो कंपाइल होकर के एक बने हैं, है ना। और यहाँ पे एक ही था बड़ा स्टेट कंट्री, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन बढ़िया हो जाए, व्यवस्था बढ़िया से चलने लगे एक सिस्टमेटिक वे में, तो इसलिए इसको बांट दिया गया, होल्डिंग टुगेदर। लेकिन यहाँ पे जो अलग अलग लेवल है गवर्नमेंट का, उसमें पावर का फ़र्क आता है। होल्डिंग टुगेदर में इसकी तुलना में, इसके कमिंग टुगेदर फेडरेशन की तुलना में होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन में सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर थोड़ी ज़्यादा होती है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि इंडिया इसी के अंतर्गत आ रहा है। एक मिनट इसको भी देख लीजिए, जो स्टेट हैं वो खुद से आते हैं और एक बिगर स्टेट बना लेते हैं। मैंने अभी बताया, अपनी सॉवरेंटी को इकट्ठा करते हैं, यानी कि अपनी अपनी संप्रभुता को अलग अलग स्टेट जो है वो मिक्स होकर के एक बनाते हैं, लेकिन आइडेंटिटी को रिटेन रखते हैं, बरकरार रखते हैं। समझ रहे हैं आप? अ, अमेरिका में है ऐसा। अमेरिका जब कन्फेडरे मतलब तेरह कन्फेडरेशन थे वहाँ पे, अमेरिका में तेरह स्टेट्स थे जब वो बना था। आज की डेट में तो पचास स्टेट है शायद ना, हाँ पचास है। तो अमेरिका इसका एग्जाम्पल है कमिंग टुगेदर फेडरेशन का। आइडेंटिटी रिमेन रहेगी, यानी इस ये वाला जो एरिया है यहाँ का कल्चर ये है तो वो वही रहेगा, ये वाला स्टेट है इसका कल्चर ये है तो कल्चर वही रहेगा, आइडेंटिटी मेंटेन है, लेकिन सॉवरेंटी अपनी सबने मिला दी और एक जो है एक देश के अंदर या एक स्टेट के अंदर सब अंदर में सब आ गए हैं, फ्रीली रूल कर रहे हैं, लेकिन एक देश बन गया है। समझ रहे हैं बात को? एग्जाम्पल है यूएसए, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ इंडिया होगा। यहाँ पे एग्जाम्पल क्या है, इंडिया है, स्पेन है, बेल्जियम है। यही जो मैंने कहा भैया कि जो सेंट्रल यहाँ पे गवर्नमेंट होगी वो यहाँ पे ज़्यादा पावरफुल होती है। ठीक है भैया, तो ये क्या था कि फेडरल गवर्नमेंट के फीचर्स क्या हैं, federalism के फीचर्स क्या हैं और दो टाइप फेडरेशन के। अब आते हैं कि हमारा देश कैसा है, कैसा है मेरा भारत देश। यहाँ पे फेडरल federalism है कि नहीं है, कि इंडिया एक फेडरल कंट्री है कि नहीं है, है तो कैसे है, इंडिया को कौन सी चीज़ें फेडरल गवर्नमेंट बनाती हैं, ठीक है भैया फेडरल कंट्री बनाती हैं, सॉरी। तो सबसे पहली बात, इंडिया में जो मूल संविधान था, जो हमारा फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशन था, उसमें दो टायर थे सिर्फ, नेशनल और स्टेट। दो टायर थे गवर्नमेंट के, नेशनल और स्टेट। बाद में देखिए जो पंचायती वाला सिस्टम है ना, अभी डिसेंट्रलाइजेशन हम आपको समझाते हैं डिटेल में। कॉन्स्टिट्यूशन में इसको कायदे से ऐड किया गया 1992 में, इतना समझिए बस। पहले नहीं था, पहले सिर्फ दो टायर थे गवर्नमेंट के, तो ठीक है ना, दो टायर भी थे तब भी तो फेडरल ही था, दो या दो से ज़्यादा होना चाहिए। और फिलहाल में तो कितना है, थ्री टायर है, तीन टायर है हमारे देश में गवर्नमेंट के। कौन कौन सा है आपका, यूनियन, फिर उसके बाद कौन है, स्टेट गवर्नमेंट, फिर उसके बाद कौन है, लोकल गवर्नमेंट। सही बात है कि नहीं? सही बात है। तीन लेवल तो है। अच्छा चलिए पहली बात तो ठीक है, गुड। फिर दूसरी बात है कि इस यहाँ पे भी थ्री फोल्ड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है। वही जो बात कर रहे थे कि किसका किस पे अधिकार होगा, किस एरिया पे किस लेवल ऑफ गवर्नमेंट का अधिकार होगा, यहाँ पे थ्री फोल्ड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है लेगिस्लेशन के आधार पे, यानी कौन किन नियमों पर, कौन किन क्षेत्रों पर अपना अधिकार रख सकता है या नियम बना सकता है। लेगिस्लेशन से रिलेटेड है ना। लेगिस्लेशन मतलब क्या होता है बाबू? लॉ मेकिंग। तो किन विषयों पर, इनमें से कौन सा लेवल है जो गवर्नमेंट का वो अधिकार रखता है, वो उस पर नियम बना सकता है, कानून बना सकता है। तो उसके लिए तीन लिस्ट अलग कर दी गई। कौन कौन सी की गई? पहले union list, state list, concurrent list. तीन अलग अलग लिस्ट कर दी गई कि देखिए भैया इसमें जो विषय है उनका कौन करेगा, उनका उन पे कौन नियम बनाएगा, इस पे जो विषय है उन पे कौन नियम बनाएगा, इस पे जो विषय है उन पे कौन नियम बनाएगा। पहले से संविधान में फिक्स कर दिया गया है। वो क्या क्या बातें हैं देखो, यूनियन लिस्ट में वो चीज़ें आएंगी जिनका ने, जिनका जो सब्जेक्ट है वो नेशन इंपॉर्टेंस है, यानी राष्ट्र के महत्व से रिलेटेड है, राष्ट्र, राष्ट्र के महत्व को सिंबलाइज कर रहा है, या आप कह सकते हैं कि राष्ट्र के लेवल का है, नेशनल लेवल का है, जहाँ पे हमको जो पॉलिसी है वो सेम चाहिए, यूनिफॉर्म चाहिए, ऐसे विषयों को रखा गया यूनियन लिस्ट में। जैसे, जैसे डिफेंस, राजस्थान अपना अलग सिस्टम बनाए, सोचिए अगर कि हम इतने मिसाइल रखेंगे, हम आर्मी को इतनी सैलरी देंगे, हम बॉर्डर की व्यवस्था ऐसे रखेंगे, पंजाब अलग रखे। मान लीजिए किसी दशा में पंजाब वाला वीक हो गया या राजस्थान वाला वीक हो गया, पाकिस्तान के लिए ईजी हो गया अटैक करना, इस, इस वाले में कर लो चाहे इस वाले में कर लो, अटैक तो नहीं होगा ना अलग अलग स्टेट में। अटैक में फाइनली क्या आएगा, पाकिस्तान ने इंडिया के ऊपर अटैक किया, यानी पूरे नेशन से रिलेटेड बात है ना, ये नेशन के सिक्योरिटी से रिलेटेड बात है ना कि आपके बाउंड्रीज कोई अंदर आ जा रहा है। तो बाउंड्री वाला जो काम है, जो डिफेंस वाला जो काम है, वो कौन रखेगा अपने अंडर में? नेशनल गवर्नमेंट रखेगी, ताकि पूरे जैसा उसको, जैसी पॉलिसी उसको बनाना हो सिक्योरिटी के लिए वो वैसी बनाए और पूरे कंट्री में यूनिफॉर्म रहे, सेम रहे। ध्यान दीजिएगा, जिन विषयों पर यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए होती है, सेम पॉलिसी चाहिए होती है, वो किसके अंतर्गत आते हैं? यूनियन लिस्ट के अंतर्गत आते हैं। कोई रटने जैसा बात ही नहीं है इसमें, रटना क्या है? जो जहाँ पे हमको ज़रूरत है सेम पॉलिसी की, जो राष्ट्र के महत्व से रिलेटेड है वो यूनियन लिस्ट में है, जो स्टेट के दायरे में है जहाँ हमको ज़रूरी नहीं है कि यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए ही हो। भाई देखो, महाराष्ट्र को ले लें, राजस्थान को लेते हैं, चलो राजस्थान में पानी की कमी है, वहाँ पे पैसा अगर आ रहा है खेती के लिए तो इरिगेशन के लिए ज़्यादा ज़रूरत है कि नहीं, या लोकल लेवल पे पैसा आ रहा है तो इरिगेशन के लिए पैसे की ज़्यादा ज़रूरत है कि नहीं। अब जहाँ ठीक ठाक बारिश होती है, केरला जैसे, महाराष्ट्र जैसे, महाराष्ट्र नहीं सॉरी, केरला मेघालय बोलने जा रहे थे, केरला जैसे एरिया में जहाँ ठीक ठाक बारिश होती है वहाँ इरिगेशन में ज़बरदस्ती पैसा लाने की ज़रूरत है नहीं ना। बेहतर है कि ये जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड मामला है ये सरकार खुद देखे, हमारे यहाँ कैसी ज़मीन है, कैसी पैदावार है, जो जिस जैसे कॉमर्शियल क्रॉप्स होने चाहिए वहाँ कि, कि ये वाले क्रॉप्स होने चाहिए, वीट ग्रेन्स, तो वो अपने हिसाब से सेट करे ना, उसी हिसाब से फर्टिलाइज़र के लिए पैसा प्रोवाइड करे, उसी हिसाब से वो इरिगेशन के लिए पैसा प्रोवाइड करे, व्यवस्था अपने हिसाब से करे ना, क्योंकि हर स्टेट की भाई देखिए व्यवस्था अलग अलग है, ज़मीन अलग अलग है, सही बात है कि नहीं। और ऐसी ही बात सेम टू सेम अप्लाई होती है किसमें, एक तो आपकी सबसे कॉमन एग्जांपल आपका इरिगेशन का ही है, ये इरिगेशन का है।
और पुलिस का भी हो सकता है कि क्राइम के लेवल पे या पॉपुलेशन के लेवल पे हम अपने हिसाब से डील करें, तो पुलिस जो है वो आपका उस नेशनल डिफेंस में तो आती नहीं है, हर गवर्नमेंट की अलग-अलग, हर स्टेट की अलग-अलग सेट कर दी गई, जिसमें यूनिफॉर्म पॉलिसी की ज़रूरत नहीं है, हर स्टेट पॉपुलेशन और अपने ज्योग्राफिकल एरिया की वजह से अलग-अलग डील कर सकता है, उस उन लिस्ट को, उन सब्जेक्ट को स्टेट लिस्ट में डाला जाता है। सही बात है। फिर कुछ ऐसे मामले भी होते हैं जहाँ पे स्टेट, मैं रिवीजन करा रही तो मैं कोशिश कर रही कि सब कवर कर लूँ और जल्दी जल्दी कर रही है ना, मतलब कि कोई विषय मुझसे छूटे ना और इसको मैं कवर कर दूँ ताकि आप एग्जाम से पहले इसको पढ़ें तो आपके लिए बेहतर हो, है ना। और अब आपको करना चाहिए, आपके पास ज़्यादा समय है नहीं तो भैया लेकिन इसको बेहतर तरीके से समझिए, मैंने इसमें इसीलिए कोई छोड़ा नहीं पॉइंट, नोट्स बनाया एनसीईआरटी से ही बनाया पूरा पूरा ताकि कोई पार्ट छूटे ना। तो भैया क्या मैंने बताया कि स्टेट लिस्ट में जहाँ यूनिफॉर्म पॉलिसी नहीं चाहिए, यूनियन में जहाँ यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए। कुछ ऐसे भी विषय होते हैं जहाँ पे आ, जो स्टेट गवर्नमेंट के भी अंडर में हो, होने चाहिए या हो सकते हैं उनकी पॉलिसीज, और सेंट्रल में भी हो सकते हैं, जैसे जैसे एजुकेशन। भाई सेंट्रल गवर्नमेंट है वो भी अपनी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उसकी, उसके अंडर में भी कुछ एजुकेशन पॉलिसीज़ हैं। देखो बाबू, जब जॉब है सेंट्रल गवर्नमेंट में अलग अलग लेवल पे तो उसकी उस, क्या कहते हैं, उसके एजुकेशन पॉलिसीज़ भी हो सकती हैं अपनी अलग अलग, तो एजुकेशन भी सेंट्रल लेवल देख सकती है और स्टेट गवर्नमेंट की भी अलग अलग है। आप देख रहे हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ भी होती हैं, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ भी होती हैं। इस वजह से वो सब्जेक्ट जो कॉमन इंटरेस्ट में है दोनों में, जैसे education, forest, marriage, adoption, succession, ऐसे जो कुछ विषय हैं उनको कंकरेंट लिस्ट में डालते हैं। कंकरेंट लिस्ट मतलब मतलब दोनों लोग उस पर फैसला कर सकते हैं। लेकिन फैसला अगर अलट पलट हुआ, यूनियन गवर्नमेंट कह रही है नहीं नहीं मैरिज में एज जो है कम नहीं करना, अभी एज हुई है ना लड़कियों की हुई है ट्वेंटी वन हुई है, पहले एटीन थी जो, या और भी जो भी नियम इस पे बनते हैं अडॉप्शन से रिलेटेड, सर्टिफिकेट से रिलेटेड, तो यूनियन गवर्नमेंट कह रही है कि नहीं ये होना चाहिए, स्टेट कह रही है नहीं हम अपने यहाँ ये रखेंगे, ऐसा हो गया तब तब फिर भाई किसकी बात मानी जाएगी, यूनियन गवर्नमेंट की मानी जाएगी। कहाँ है, लिखा नहीं मैंने, लिखा है। तो पावर प्रिवेल, तो जो इसमें किसका अधिकार हो जाएगा ज़्यादा, यूनियन गवर्नमेंट का होगा, जो यूनियन गवर्नमेंट कहेगी वही बात मानी जाएगी। हम्म होल्डिंग टुगेदर का दिखा सिम्टम। तो ये जो बातें थी वो क्या, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं कि इंडिया फेडरल कंट्री है कि नहीं, तो ये लिस्ट का डिवाइड होना, जुरिस्डिक्शन सबका अलग अलग होना, थ्री फोल्ड डिस्ट्रीब्यूशन होना, ये क्या शो कर रहा है, फेडरल कंट्री है। और देख लेते हैं, इतनी बातें थी। उसके बाद है भैया, हाँ दो तीन बातें तो आपने देखी मैडम, जो यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट है। इसके अलावा भी उसी समय फिक्स कर दिया गया। मान लो कुछ ऐसे विषय हैं जो अभी आए ही नहीं हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद में डेवलप हो जाते हैं, या बाद में कोई ऐसा मामला आता है कि एक अलग विषय बन जाता है, तब तब उसको कहा गया भैया इनको रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स कहेंगे। क्या कहेंगे, रेसिडुअरी सब्जेक्ट कहेंगे। जैसे तब उस समय कंप्यूटर वगैरह, सॉफ्टवेयर वगैरह तो था नहीं, अब आप देख रहे हैं एआई भी अब आ जाएगा, अभी नए नियम कुछ जरूरत पड़ सकती है, है ना।
तो जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है या ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी नहीं आई हैं, हो सकता है आगे ऐड हो सकती हैं संविधान में, तो उनको क्या बोला गया? रेसिडुअरी सब्जेक्ट बोला गया। उन पे कौन अधिकार, किसका अधिकार है, कौन नियम बनाएगा? यूनियन गवर्नमेंट। किसका अधिकार है भैया? यूनियन गवर्नमेंट का है। फिर ये एक शब्द लिखा है यूनियन टेरिटरी, ये क्या होता है? इसमें मुझे भी बहुत कंफ्यूजन होती थी बचपन में, क्या ज़रूरत है इसकी। तो यूनियन यूनियन टेरिटरी जो है ये एक फेडरल टेरिटरी है जो कि यूनियन गवर्नमेंट के अंडर में है। यानी एक ऐसा हिस्सा होता है, ये मैं आराम समझते हैं कि एक ऐसा हिस्सा होता है जो जो इतना बड़ा भी नहीं है कि हम उसको एक स्टेट घोषित कर दें, और ऐसा, ऐसी सिचुएशंस भी नहीं है कि हम उसको किसी स्टेट का पार्ट रहने दें। तो उस पर सरकार जो यूनियन गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल अथॉरिटी है, वो अपना अधिकार रखती है, उस पर खुद ज़िम्मेदारी उठाती है और अपने हिसाब से उसको वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन चलाती है और रूल चलाती है। किन वजहों से? अब वजह बताते हैं आगे अलग से। तो यूनियन टेरिटरी की अगर बात करें तो यूनियन टेरिटरी क्या है भैया? जो एक फेडरल टेरिटरी है इंडिया में, जो कि यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा ही एडमिनिस्ट्रेट होती है और पूरी मान लीजिए तरीके से, और वो एरिया जो मैंने अभी बताया आपको वही सारी बातें हैं, या तो छोटे हैं या कि उनको इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं बनाया जा सकता और उनको मर्ज भी नहीं किया जा सकता, तो उस पर पावर किसकी होती है? सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है। ये नोट्स मेरे आपके लिए रहते हैं क्योंकि रीज़न के लिए है ना, तो आपके लिए बेहतर होगा। पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम वाले ग्रुप में, ठीक है। यहाँ तक बात हुई रीज़न, हाँ अभी मैंने बोला कि रीज़न बताएँगे ना कि जो यूनियन टेरिटरी है वो क्यों, ज़रूरत क्या पड़ती है। देखो बाबू, या तो उसका पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो, भाई दिल्ली है तो वहाँ पे कैपिटल सिटी है तो उसका पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, वहाँ पे ज़्यादा वैसे काम होंगे, पॉलिटिकली वो लीड कर रही है देश को, या फिर वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन इतना ज़्यादा लेवल का हो, चाहे वो चंडीगढ़ है या फिर आपका दिल्ली है, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन लेवल थोड़ा अलग है बाकी जगहों से, इसलिए यहाँ पे स्पेशल प्रोविजंस की ज़रूरत है, तो यूनियन गवर्नमेंट उसको अपने अंडर में रख रही है। या वहाँ का जो कल्चर है वो बड़ा ही डिस्टिंक्ट, इसको मैंने लिखा होगा ना, या वहाँ का जो कल्चर है वो, ये जो कल्चर है वो काफ़ी अलग है, उसको प्रमोट करने की ज़रूरत है, बचा के रखने की ज़रूरत है, दमन दीव वगैरह है, द, जो पुडुचेरी वगैरह है, तो उसको ऐड किया गया। या फिर स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस हो, उसकी लोकेशन इतनी इंपॉर्टेंट हो कि उस पर काम करने की ज़रूरत हो। अंडमान निकोबार क्लास नाइन के फर्स्ट चैप्टर में आप पढ़ के आए थे ज्योग्राफी में कि इंडिया की लोकेशन ही बड़ी स्ट्रैटेजिक है, बहुत ज़रूरी है, ऐसे जगह जगह पे है, तो उस पर जो मेन रोल है वो उसका अंडमान निकोबार का भी है। किसका है? अंडमान निकोबार का भी है। अंडमान निकोबार आइलैंड जो है, क्योंकि वो शिप्स के रास्ते में पड़ता है फ्यूलिंग के लिए, और उसकी लोकेशन बहुत स्ट्रैटेजिक है, इसलिए है। इसके साथ साथ कोई पार्ट देश का जो बहुत गरीब है, या जो कह सकते हैं कि वहाँ पर पॉवर्टी काफ़ी ज़्यादा है, वहाँ काम करने की ज़रूरत है, लक्षद्वीप जैसे बहुत ट्राइबल एरिया था, ऐसे तमाम कारण हैं, ये तमाम कारण हैं जिसकी वजह से किसी देश को, किसी पार्ट को सॉरी यूटी में रखा जाता है, ऐड किया जाता है। एक बात और आपको याद रखना है कि power sharing के जो अरेंजमेंट है, यानी किसके हिस्से में कौन सी पावर है, वो भी ईजिली चेंज नहीं की जा सकती है, वो भी ईजिली बदली नहीं जा सकती है।
उसके लिए क्या लगेगा? टू थर्ड मेजोरिटी लगेगी। उसके लिए क्या लगेगा? टू थर्ड मेजोरिटी लगेगी कहाँ? पार्लियामेंट के। पार्लियामेंट के दोनों हाउस में, लोकसभा राज्यसभा में टू थर्ड मेजोरिटी से, यानी टोटल लोगों में से टू बाई थर्ड लोगों से ज़्यादा लोग जब उस पर मतलब सपोर्ट करेंगे उसका, तभी वो बिल पास होता है। इसके साथ साथ यूनिलेटरल नहीं, इसके साथ साथ कम से कम आधे स्टेट की जो लेजिस्लेचर है, आधे स्टेट की जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं, वहाँ से भी रेटिफाई होना चाहिए, वहाँ से भी ये बिल सपोर्ट किया जाना चाहिए, पास किया जाना चाहिए, तभी वो बिल पास होगा, तभी कोई चेंज होगा संविधान में power sharing से रिलेटेड। यानी इतना मजबूत रखा गया है, कोई भी चेंज नहीं कर सकता इसमें। तो दो थर्ड मेजोरिटी से ज़्यादा हो दोनों हाउस से और रेटिफाइड हो, and it should be ratified at least half of the total state, कम से कम आधे स्टेट तो उसमें रेटिफिकेशन करें ही करें। इसके अलावा जो जुडिशरी है हमारे यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। मैंने आपको पिछले चैप्टर में पढ़ाया था चेक एंड बैलेंस सिस्टम, पिछले चैप्टर में मैंने आपको पढ़ाया था चेक एंड बैलेंस सिस्टम। तो उसमें हमने आपको बताया था कि जो तीनों पार्ट हैं, जो लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी है, वो एक दूसरे को चेक करके बैलेंस करते हैं। यानी लेजिस्लेचर कोई भी लॉ अगर बना दे रही है और सुप्रीम कोर्ट को उस पर दिक्कत समझ में आ रही है तो वो उसके अगेंस्ट बोल सकता है, वो उसको चेक कर सकता है, है ना। तो हमारे देश में जो जुडिशरी है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न के इम्प्लीमेंटेशन में भी और मेकिंग में भी करती है। यानी कि वो उसके लेजिस्लेटिव के और एग्जीक्यूटिव के अगेंस्ट में बोल सकती है। कौन? जुडिशरी। और आपने पीछे पढ़ा ही कि जुडिशरी एम्पायर का रोल प्ले करती है अगर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में कोई विवाद हुआ तो। सही बात है कि नहीं? सही बात है। आपने इंडिया के इतने आ, मतलब ये सारे फीचर्स देखे कि इंडिया में अब आपको समझना है कि federalism है कि नहीं है। इंडिया में टायर्स ऑफ गवर्नमेंट जो है वो तीन है, आज की डेट में तीन है, वो संविधान में दो थे, और तीन लिस्ट रखी गई है, union list, state list, concurrent list, three fold distribution है लेजिस्लेशन का, यूटीज का सिस्टम है और रेसिडुअरी सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है भैया। और सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर है तो यूटी की बात की जा रही है, और यूटी का इंपॉर्टेंस क्या है, यूटी का रीज़न क्या है होने का, के साथ साथ टू थर्ड मेजोरिटी होगी तभी पास होगा कोई भी नियम चेंज करने वाला, रेटिफिकेशन कम से कम आधे स्टेट्स का हो तभी ऐसा कोई नियम पास होगा जिसमें power sharing के रूल चेंज किए जा रहे हों, और जुडिशरी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मतलब हमने समझा कि जो लगभग फीचर्स थे, मैक्सिमम जो फीचर्स थे फेडरल गवर्नमेंट के, वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो रहे हैं, वो यहाँ पे अप्लाई हो रहे हैं। इसका मतलब हमारी कंट्री फेडरल गवर्नमेंट है। क्लैपिंग। इसका मतलब इंडिया में, इंडिया एक फेडरल कंट्री है। लेकिन सुनना ज़रा, ये जो हर जगह यूनियन गवर्नमेंट की पावर ज़्यादा हो जा रही थी, दो में से एक ऑप्शन था उसमें यूनियन गवर्नमेंट ज़्यादा हो जा रही थी, वो क्या है? वो वही होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन का लक्षण है, है ना, वो उसी का सिम्टम है। यानी कि हमारी कंट्री, देखो आपको एक बात बताते हैं, सीक्रेट बात, हम्म, मतलब बुक में नहीं है, फेडरल कंट्री है इंडिया, सही बात है, यस है, हाँ है, लेकिन कौन सा फेडरल है? ये भी तो बात है कि फेडरल का कौन सा टाइप है। तो ये कैसी है? क्वासी फेडरल है। हमारी इंडिया एक फेडरल कंट्री तो है, लेकिन कैसी फेडरल है? क्वासी फेडरल है। तो यहाँ पे बात क्लियर हो जाती है कि इंडिया एक कैसी कंट्री है? क्वासी फेडरल कंट्री है। ठीक बात है। अब इसके आगे देखना है कि इंडिया में federalism कैसे प्रैक्टिस हो रहा है, यानी कि ये तो हमने देखा कि इसके फीचर्स क्या-क्या हैं, फिर उसके बाद क्या बात आती है कि federalism कैसे प्रैक्टिस हो रहा है। इसके लिए अलग-अलग पॉइंट देखना है हमको, तीन बातें देखनी है, हम एक, एक इंट्रो बता देते हैं इसको। तीन बातें देखनी है, पहली लिंग्विस्टिक स्टेट्स, दूसरी लैंग्वेज पॉलिसी और तीसरा सेंट्रल स्टेट रिलेशन। यानी इंडिया में जो संघवाद है, जो federalism है, वो एक लंबे समय से प्रिवेल हो रहा है। ये भी फिक्स हो गया कि इंडिया एक फेडरल कंट्री है। कैसे फिक्स हुआ? फीचर देखा हमने, वो फीचर यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, इसलिए इंडिया एक फेडरल कंट्री है, क्वासी फेडरल है, ये बात सही है। लेकिन federalism कैसे प्रैक्टिस हो रहा है, तीन बातें देखनी है। पहला लिंग्विस्टिक स्टेट, दूसरा लैंग्वेज पॉलिसी और तीसरा सेंट्रल स्टेट रिलेशन। कोई बात संविधान में लिख दी जाती है सिर्फ इसी वजह से या सिर्फ इसी बात से सब कुछ बेहतर नहीं हो सकता। कब तक, कब? जब तक वो प्रैक्टिकली ना बेहतर हो रहा हो। मतलब, मतलब ये सारे नियम तो नहीं ऐड किए गए थे कॉन्स्टिट्यूशन में, लेकिन आगे ज़रूरत पड़ी उसकी ना, और जिस तरीके से काम किया गया इस वजह से उसका काम, उस, इस वजह से वो हेल्पफुल हुआ। पहला लिंग्विस्टिक स्टेट, इंडिया में आर्टिकल टू थ्री के तहत तो हम नया स्टेट बना सकते हैं, ठीक है, उसके अलग सिस्टम है, लेकिन ऐसी सिचुएशन आई कि किसी एक जगह के लोगों का कल्चरल जो, जो कल्चर है वो अलग है, दूसरी जगह का कल्चर अलग है, लैंग्वेज अलग है, ऐसा हमें देखने को मिला। वहाँ पे उन लोगों की मांग थी कि हमारा सिस्टम अलग कर दिया जाए, हमारा स्टेट अलग कर दिया जाए, ताकि हमारा एडमिनिस्ट्रेशन अपने हिसाब से हो और जो कल्चरल एथनिसिटी है वो मेंटेन रहे। एग्जाम्पल, जैसे कल्चर के बेसिस पे नागालैंड बना, उत्तराखंड बना, अलग-अलग स्टेट बने, लैंग्वेज के बेसिस पे एक बना आंध्र प्रदेश, हालांकि उस पर काफ़ी बवाल हुआ था लेकिन वो बना, श्री रामालू जी की वजह से बना था वो, 1956 में बना था, 1952 में उनकी मौत हो गई थी उसके बाद। तो ये शो कर रहा है लिंग्विस्टिक स्टेट का बनना, ये शो कर रहा है कि कंट्री में अलग-अलग जगह के अलग-अलग लोगों को अधिकार दिया जा रहा है, उनके कल्चर को महत्व दिया जा रहा है, उनके लैंग्वेज को महत्व दिया जा रहा है। इस वजह से लिंग्विस्टिक स्टेट्स का बनना ये शो करता है कि कंट्री में federalism को प्रमोट किया जा रहा है। दूसरी बात है लैंग्वेज पॉलिसी। हमारे देश में ऑफिशियल लैंग्वेज है क्या कोई? नहीं है। हमारे देश में कोई ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है। स्टार्टिंग में हिंदी को रखा गया, लेकिन हमारे देश में मात्र 40% लोग ही हिंदी बोलने वाले थे, बाकी तो नॉन हिंदी वाले थे। उनका सम्मान किया गया, हिंदी को लाया गया, लेकिन 1965 में फिर इंग्लिश को बंद भी कर दिया गया। इसे मैंने ऐड नहीं किया, उसमें ना किया है। इंग्लिश को 1965 में बंद भी कर दिया गया ऑफिशियल यूज़ से। तब भी दिक्कत हुई नॉन हिंदी वालों को कि ऐसा क्यों किया गया। लेकिन यहाँ पे श्रीलंका की तरह नहीं किया गया। पिछले चैप्टर में मैंने आपको पढ़ाया था श्रीलंका की तरह कि इम्पोज कर दे ज़बरदस्ती, नहीं यही होगा, सिन्हाला ही होगा, क्यों होगा? यहाँ पे 40% वालों का भी सम्मान किया गया, 60% वालों का भी किया गया, बैलेंस कर दिया गया, छोड़ दिया गया।
हिंदी और इंग्लिश दोनों का ही ऑफिशियल यूज़ होता है हमारे देश में। इसके साथ साथ हिंदी को लेकर के 21 और भाषा को जोड़ के 22 शेड्यूल्ड लैंग्वेज जोड़ दी गई संविधान में, उनके लिए अलग सिस्टम है। यानी आप देख रहे हैं कि हर लैंग्वेज के लोगों को, हर भाषा बोलने वाले लोगों को बराबर सम्मान दिया जा रहा है, इम्पोज नहीं किया जा रहा कुछ भी। इससे पता चल रहा है कि federalism बेहतर प्रैक्टिस कर रहा है। ये दो बातें हुई। तीसरी बात है सेंटर और स्टेट का रिलेशन। 1990 से थोड़ा चेंज आएगा। कैसे चेंज आएगा? 1990 से पहले एक गवर्नमेंट का छत्र राज था हमारे देश में। 1990 से पहले जो सेंट्रल में गवर्नमेंट एक ही थी, आप ऐसे एग्जांपल आप लेके समझे कि कांग्रेस, कांग्रेस का ही छत्र राज था और ज़्यादातर जो स्टेट्स हैं वहाँ पे भी कांग्रेस ही थी। इससे स्टेट्स की ऑटोनॉमी बाधित हो रही थी। कैसे? जैसे ज़्यादातर एरिया में, ज़्यादातर स्टेट में कांग्रेस का राज है, एक दो में नहीं है तो वो उनके अंडर में है या उनमें नोकझोंक बनी हुई है, बैलेंस नहीं हो पा रहा है। देखिए ये चीज़ लिखी नहीं गई है, ये चीज़ समझने वाली है, प्रैक्टिकल वाली है कि जो यूनियन गवर्नमेंट होगी उसका स्टेट गवर्नमेंट पे कैसा दबाव हो सकता है। अगर अलग है तो और अलग कॉमन है तो, कॉमन है तब भी दिक्कत है, वो उसकी फाइनेंशियल ऑटोनॉमी कहीं ना कहीं बाधित होती जाएगी, तो ये दिक्कत पैदा करेगा। 1990 में ऐसा क्या हुआ? 1990 के बाद उन्नीस सौ नब्बे का जो दशक था, डिकेड था जो ये ये कोएलिशन गवर्नमेंट का डिकेड था, गठबंधन की सरकारों का ये डिकेड था। इसमें अलग अलग रीजनल पार्टी का इवोल्यूशन उठ हुआ, यानी कई ढेर सारी अलग अलग लोकल पार्टीज उठी। और जब ऐसा हुआ तो एक पार्टी जीतने नहीं लगी, एक किसी नेशनल पार्टी का प्रभुत्व नहीं रह गया, इंपॉर्टेंस नहीं रह गया, तो दो तीन पार्टी मिलके अलायंस बनाने लगी, एक गठबंधन की सरकार बनने लगी, कोएलिशन गवर्नमेंट हुआ। तो कोएलिशन गवर्नमेंट का जो कॉन्सेप्ट है वहाँ पे भी power sharing हमको दिखाई देती है, जिसकी वजह से सेंटर और स्टेट का रिलेशन बैलेंस हो जाता है। ठीक बात है। तो ये तीन बातें थी जिससे हमको पता चला कि इंडिया में federalism जो संघवाद है वो बेहतर प्रैक्टिस हो रहा था। आखिरी टॉपिक है इसका डिसेंट्रलाइजेशन। इस, ये सारी वही बातें जो मैंने अभी बताई वही सब है। 1990 के बाद क्या हुआ, रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज आई और एक एरा शुरू हो गया कोएलिशन गवर्नमेंट का। इसको याद रखेंगे, इससे क्वेश्चन पूछता है। फिर इसके बाद लास्ट में है डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, भारत में विकेंद्रीकरण। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और चैप्टर की समझ के भी पॉइंट ऑफ व्यू से। डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है? विकेंद्रीकरण। सेंट्रलाइजेशन का मतलब क्या होता है? किसी पावर का या किसी भी चीज़ का एक जगह पर इकट्ठा होना, केंद्रित होना, सेंट्रलाइज्ड होना। और डिसेंट्रलाइजेशन मतलब अलग अलग हो जाना, शेयर्ड हो जाना, डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाना। तो भारत में विकेंद्रीकरण का से क्या मतलब है? इसका मतलब है सीधे सीधे कि एक ऐसा सिस्टम गवर्नमेंट का जिसमें एक ही जगह पावर इकट्ठा ना हो, अलग अलग लोकल लेवल पे भी पावर शेयर की जा रही हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए एक काम के लिए ऊपर से पैसा आता है नेशनल लेवल से या स्टेट लेवल से, कि इस इन गाँवों में नल लगवाना है या इन गाँवों में सिंचाई की व्यवस्था नहीं अच्छी है, यहाँ पे सिंचाई के लिए पानी पहुँचाना है। ऐसा भी हो सकता है कि किसी गाँव में नहर की व्यवस्था बढ़िया हो पहले से, नदी के किनारे ही हो, उनको नहीं चाहिए सिंचाई के लिए, पर फिर भी सिंचाई के लिए पानी आ रहा है। तो लोकल आदमी बताएगा ना कि हमको यहाँ हॉस्पिटल की ज़रूरत है, हमारे यहाँ वॉशरूम की ज़रूरत है बेहतर बनवाने की, हमारे यहाँ स्कूलों की ज़रूरत है, ये वो बता पाएगा ना। तो यहाँ से बात उठ के आती है कि डिसीजन वही ले जो लोकल लोकल लोगों से जुड़ा हुआ है, ज़मीनी स्तर से जुड़ा हुआ है, तो सरकार ज़्यादा बेहतर होगी, तो प्रशासन ज़्यादा बेहतर होगा, बढ़िया चलेगा गवर्नमेंट जो होगी तब ज़्यादा बढ़िया सिस्टम एक क्रिएट होगा। ये बात वहाँ से निकल के आती है। इसीलिए एक लोकल गवर्नमेंट की ज़रूरत हुई। क्यों, किसकी वजह से? इंटरनल डाइवर्सिटी की वजह से, पॉपुलेशन की वजह से भी। भाई साहब जो उत्तर प्रदेश है वो रशिया के पॉपुलेशन के बराबर है, तो आप समझ सकते हैं पॉपुलेशन कितना वेरी कर रहा है। दूसरी बात, जो महाराष्ट्र है वो करीब करीब जर्मनी के बराबर है, तो पॉपुलेशन भी इतनी ज़्यादा है, उसको स्टेट गवर्नमेंट नहीं कंट्रोल कर पा रही थी। देखिए इस बात पे मत कंफ्यूज होइएगा कि उन्नीस सौ बानवे में आया ये अमेंडमेंट आया तो तभी से इवोल्यूशन हुआ पंचायती राज का। नहीं नहीं, देखो पंचायती राज बहुत पहले से था देश में, काफ़ी पहले से था, यानी एंशिएंट टाइम से ही था। आज़ादी के बाद से तो चल रही थी सिचुएशन, लेकिन उनके लिए कोई पैसा नहीं आता था अलग से, उनके इलेक्शन की कोई फिक्स व्यवस्था नहीं थी कि उनको होना ही होना है। उन्नीस सौ बानवे में जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन हुआ, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ, उसके बाद फिक्स किया गया, ठीक है। इसलिए वो डेट और उस समय क्या प्रोविजन हुए वो ज़रूरी है, ठीक है भैया। तो क्या बताया गया, थर्ड टायर जो हुआ गवर्नमेंट का वो बन जाता है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि मूल संविधान में दो ही टायर थे, तीसरा आया उन्नीस सौ बानवे में, इसीलिए आया कि जो लोकल पार्टी जो मेकिंग होगा, इसीलिए आया कि जो लोकल पार्टिसिपेशन है लोगों का वो रहेगा डिसीजन मेकिंग में तो ज़्यादा बेहतर है। और एक और बात होती है कि अगर किसी काम के लिए ऊपर से पैसा आ रहा है, काम नहीं बेहतर हो रहा है, तो हम जाके पूछ लेते हैं अपने गांव के प्रधान से ना, कितना पैसा था वो कहाँ खर्च हुआ, सड़क नहीं बन रही है या जो भी चीज़ें हैं। इससे पता चल रहा है कि जो डिसीजन ले रहा है हम उसके डायरेक्ट हम उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में हैं, संपर्क में हैं, इससे चीज़ें काफ़ी अच्छी हो जाती हैं। एक एग्जांपल एन सी ई आर टी में बहुत खूबसूरत दिया हुआ है बर्थ का, ट्रेन की बर्थ का, कि कोई आदमी नीचे वाली बर्थ पे सोता है तो ज़्यादा कंफर्टेबल फील करता है ऊपर वालों की तुलना से। इसका ऐसे एग्जांपल दिया जाए तो यही निकलता है कि वो अपने सामान के पास है या नीचे से उसको जाने के लिए कन्वीनियंस है। वो एग्जांपल शो करता है कि जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत है या जिन चीज़ों से आप जुड़े हुए हो उसके जितने पास होगे उसकी समझ उतनी ज़्यादा होगी। ये बात यहाँ से समझ में आती है, ठीक है। उन्नीस सौ बानवे में हुआ क्या, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये एन सी ई आर टी में जो लिखा हुआ है उसको एकदम बढ़िया से रट लेना, पाँच पॉइंट है केवल, ठीक है, इसको रटना ही पड़ेगा आपको। क्या क्या चेंज हुआ उन्नीस सौ बानवे में? पहली बात फिक्स कर दिया गया कि अब से रेगुलर इलेक्शन होंगे, पहले नहीं होते थे, पहले कोई ज़रूरत कंपलसरी नहीं था कि जिला परिषद का या पंचायत समिति का चुनाव होना ही होना है, म्यूनसिपालिटी का होना ही होना है ना। कब से स्टार्ट हुआ? 1992 से। फिर उसके बाद सीट रिजर्व की गई एस सी एस टीज़ या लोकल जो लोग हैं उनके लिए, लोकल नहीं एस सी एस टी के लिए, ओ बी सी के लिए सीट रिजर्वेशन हुआ इसमें, ताकि उनका भी योगदान हो सके, उनको भी अलग से आ, अपने आप को रिप्रेजेंट करने का टाइम मिल सके।
वन थर्ड पोजीशंस यहाँ किसके लिए दी गई? वुमेन्स के लिए दी गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कदम तब उठाया गया उन्नीस सौ बानवे में जब ज़्यादातर जो महिलाएं हैं वो शिक्षित थीं, पीछे थीं लोगों से, तो उनको सत्ता में लाने के लिए या डिसीजन मेकिंग में लाने के लिए ये बेहतर तरीका था कि वुमेन के लिए ही सीट रिजर्व कर दिया जाए तो मजबूरी में ही लोग पार्टिसिपेट करवाएंगे ही करवाएंगे, तो वुमेन कहीं ना कहीं फ्री हो सकेगी, उसको खुद को रिप्रेजेंट करने का मौका मिल सकता है। एक क्वेश्चन आया था, शायद पिछले के पिछले साल आया था कि वुमेन को रिप्रेजेंट करने का मौका मिला अपने आप को पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में नहीं, अपने आप को डिसीजन मेकिंग में किस अमेंडमेंट के तहत आया था, तुम्हारे में आया था वेरी शॉर्ट आंसर में। और इसी में क्या हुआ, 1992 में स्टेट इलेक्शन कमीशन भी बनता है। आपको मालूम है कि एक इलेक्शन कमीशन है नेशनल लेवल पे, उसके ऊपर काफ़ी बोझ ना बढ़ जाए इनका भी, लोकल गवर्नमेंट का भी, इसलिए एक इंडिपेंडेंट कमीशन की स्थापना की गई जिसको हम क्या बोलते हैं, स्टेट कमीशन। हालांकि अब इसको फिर हटाने की बात की जा रही है, लेकिन दूर, छोटी दूर, दूर, दूर की बात है। आपके क्या इंपॉर्टेंट है कि लोकल गवर्नमेंट के जो चुनाव हैं उनको कराने के लिए स्टेट इलेक्शन कमीशन आता है। अच्छा, और ये सब, हाँ, ये रेवेन्यू की बात है कि जो भी पैसा आएगा, जो भी बजट आएगा, ये कंपलसरी है कि स्टेट गवर्नमेंट लोकल गवर्नमेंट को देगी ही देगी। उसके लिए जिला परिषद में मीटिंग वगैरह होगी जो आएगा। इसको पढ़ लेते हैं अब थोड़ा सा कि जो आ, है क्या एक्चुअली में, ये हमको समझ में आया कि डिसेंट्रलाइजेशन की ज़रूरत क्या है, एडवांटेज क्या है, ये हमको समझ में आया कि 1992 में किया क्या गया। इसको याद रखिएगा, इसको भूलिएगा नहीं, इसको आपको दो तीन बार पढ़ना पड़ेगा, इसमें से एक भी पॉइंट मिस करेंगे दिक्कत होगी। हो, होता क्या है एक्चुअली, काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है वैसे एक्सेप्ट किया जाए तो, पंचायती राज, जिला परिषद, कंफ्यूज हो जाते हैं, हम खुद ही कंफ्यूज हो जाते थे पढ़ते समय। लेकिन ये होता क्या है, देखिए सबसे छोटे लेवल पे क्या है, पंचायती राज है, यानी कि जो लोग हैं डायरेक्टली इलेक्शन होता है। अच्छा, डायरेक्टली इलेक्शन इनडायरेक्टली इलेक्शन समझते हैं हम लोग। पार्लियामेंट जो अपने देश का प्रधानमंत्री है उसको डायरेक्टली नहीं इलेक्ट करते हैं, हम एमपी इलेक्ट करके भेजते हैं, एमपी चुनते हैं, यानी कि जिस पार्टी के एमपी ज़्यादा होंगे उसी का चुना जाएगा, ऐसा है। हमने नहीं चुना, वो डायरेक्टली इलेक्शन नहीं होता, इनडायरेक्टली होता है। यहाँ पे गांव के जो एल्डर्स हैं वो इलेक्ट करते हैं पंचायत के लिए, पंचायती राज के लिए, पंचायती सिस्टम के लिए, जिसमें से पांच इलेक्ट किए जाते हैं वार्ड्स, जिन्हें पंच बोलते हैं। उनका एक लीडर होता है सरपंच। यहाँ पे पिछली बार एक बच्चे ने मुझसे पूछा था क्लास में प्रधान का और इसका सरपंच का कॉन्ट्राडिक्टरी मैटर, काफ़ी कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, बताएंगे लास्ट में। तो ये सिस्टम समझिए, पंचायती राज होता है, यहाँ पे पांच लोग होते हैं, पांच वार्ड्स, पंच कहते हैं, उनका हेड कौन होता है, सरपंच होता है। पंचायत जो है वो ग्राम सभा के अंडर रूल करती है। देखो जिन लोगों ने इलेक्ट किया, समझना, जो एल्डर लोग हैं गांव के, जिन लोगों ने इलेक्ट किया उनकी अपनी खुद की जो एक टीम होती है, जो एक सभा होती है, असेंबली होती है, उसे कहते हैं ग्राम सभा। किसकी? इलेक्टेड जो बॉडी जो है, जो इलेक्ट कर रहे हैं, कहाँ गई ग्राम सभा, ये है जो एल्डर्स जो इलेक्ट कर रहे हैं उनकी जो असेंबली है उसे हम क्या बोलते हैं, ग्राम सभा बोलते हैं। और ये पंचायत समिति में कौन कौन है, ग्राम पांचों पंच हैं और सरपंच हैं। ग्राम सभा दो तीन ग्राम सभा किसी जगह की इकट्ठा हो जाती है, सॉरी ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत दो तीन जगह की जब इकट्ठा हो जाती है गाँव की या लोकल लेवल पे, उसे हम बोलते हैं पंचायत समिति। सबसे नीचे कौन है, पंचायत। ग्राम सभा उसकी सप्लीमेंट्री है, यानी उसके लोगों की खाली जो इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनकी असेंबली है जहाँ पे मीटिंग होती है। पंचायत के जो ग्रुप्स हैं उन्हें क्या बोलते हैं? पंचायत समिति। पंचायत समिति के जो ग्रुप्स होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं फाइनली? जिला परिषद। ये जो सीक्वेंस है वो आपको याद रखना है। उन्हें क्या बोलते हैं? जिला परिषद बोलते हैं। यानी कि अगर मैं एक एक बनाऊं, एक डायग्राम बनाऊं तो सबसे ऊपर कौन है? जिला परिषद। यहाँ जिला परिषद का जो पॉलिटिकल हेड होता है वो अलग रहेगा और कई बार मजिस्ट्रेट या फिर एमएलए के जो हेड होते हैं वो भी यहाँ पे आते हैं। इस बात को याद रखिएगा, पॉलिटिकल हेड अलग है और वो मजिस्ट्रियम का आना यहाँ पे, एमएलए का आना अलग है। ये पंचायत समिति है और ये पंचायती राज। ये सीक्वेंस आपको याद रखना है। जो पंचायत है वो दो तीन जगह की इकट्ठा करके क्या बनाती है? पंचायत समिति। पंचायत समिति तीन चार जगह की इकट्ठा करके क्या बनाती है? जिला परिषद। ठीक है भैया, इतनी बातें आपको याद रखनी है। बचा था पंचायत समिति, जिला परिषद में जो भी डिस्ट्रिक्ट की पंचायत समिति है वो रहती है, फैसले लिए जाते हैं, बजट समझा जाता है, कौन सा पैसा कहाँ देना है, कितने यूज़ में आना है, वो समझा जाता है। नगरों में जो टाउन्स हैं वहाँ पे म्यूनिसिपैलिटीज़ होती है। क्या होती है? म्यूनिसिपैलिटीज़ होती है। छूट गया शायद इसमें। म्यूनिसिपैलिटीज़ होती है और उसके हेड कौन होते हैं? म्यूनिसिपल चेयरपर्सन। कौन होते हैं? म्यूनिसिपल चेयरपर्सन होते हैं। और जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन होते हैं उसके हेड कौन होते हैं? मेयर होते हैं। कौन होते हैं? मेयर होते हैं। ये बात भी याद रखना, ये इस पे छूट गया था। यानी कि जो बड़े शहर हैं वहाँ पर कौन होते हैं? मेयर होते हैं। और म्यूनिसिपैलिटीज़ में कौन होते हैं? नगर पालिका के जो अध्यक्ष होते हैं वो कौन होते हैं? म्यूनिसिपल चेयरपर्सन होते हैं। ये बात आपको याद रखनी है। और जब भी पीछे मैंने बताया प्रधान वाला, तो देखिए जो प्रधान है वो सरपंच के इक्वल में ही आता है। सरपंच जो है वो प्रधान का सपोर्टर होता है। बाद में ऐसा फिक्स कर दिया गया, प्रधान एक ऐसा व्यक्ति जिसको लोग इलेक्शन के थ्रू इलेक्ट करेंगे, उसके पास पैसा आता है, वो यूज़ करता है और अलग-अलग जगह पे, लेकिन सरपंच उसके इक्विवेलेंट होता है, सरपंच उसका सहयोगी होता है। ये जो पंचायत है ना, ये हमारा एंशिएंट से सिस्टम चला रहा है, तो इसको डिस्टर्ब नहीं किया गया। जुडिशियरी के लिए, बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इसको डिस्टर्ब नहीं किया गया, लेकिन एक ऐसा व्यक्ति इलेक्ट कर दिया गया प्रधान जिसको हम बोलते हैं, जिसको लोग डायरेक्टली इलेक्ट कर रहे हैं, हर व्यक्ति इलेक्ट कर रहा है गाँव का, फिर वो व्यक्ति वहाँ पर काम करता है। ठीक है, तो प्रधान और सरपंच में कंफ्यूज मत होइए। सिस्टम पंचायती राज का चल रहा है इसलिए उसको डिस्टर्ब नहीं किया गया, लेकिन प्रधान एक ऐसा व्यक्ति कर दिया गया जो कि सरपंच के साथ काम करेगा, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंशियल कंट्रोल उसके पास होगा। सरपंच उसमें हस्तक्षेप कर सकता है। इसी तरह मुखिया भी होता है। मुखिया पूरे गांव का एक एल्डर व्यक्ति को रखा जाता है, सिर्फ सरपंच को डील करने के लिए, सिर्फ पंचायत को डील करने के लिए। ठीक है, तो ये सप्लीमेंट्री चीज़ें हैं। आप क्या पढ़ेंगे इसमें प्रोसेस में? पंचायती राज, पंचायत समिति, जिला परिषद। ठीक है, तो इस चैप्टर में federalism में हमने क्या क्या देखा स्टार्टिंग से? federalism है क्या, फेडरल गवर्नमेंट क्या है, फेडरल गवर्नमेंट और यूनिटरी गवर्नमेंट में डिफरेंस क्या क्या है और फेडरल गवर्नमेंट के फीचर्स क्या हैं, हमें कैसे पता चलेगा किस जगह पे फेडरल गवर्नमेंट है, किस जगह पे नहीं है, वो हमने बेहतर तरीके से देखा। दो प्रकार के फेडरेशन होते हैं, उसे हमने देखा। भारत में federalism है कि नहीं है, ये भी हमने देखा भारत के अलग अलग पक्षों को देखकर, कौन सी लिस्ट है, कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन है। फिर हमने देखा कि डिसेंट्रलाइजेशन कैसे है भारत में, तो यहाँ पर हमने देखा कि तीन टायर में बटा हुआ है। 1992 में बहुत इंपॉर्टेंट चेंज हुआ था। पंचायती राज है, पंचायती सिस्टम है लोकल लेवल पे, म्यूनिसिपैलिटीज़ और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है टाउन्स और सिटीज़ वाले एरिया में। ये चैप्टर एग्जाम के, के नज़रिए से भी बेहतर है और आपके समझ के लिए भी, तो इसको रिवाइज कर लीजिए। आई होप ये चैप्टर आपको बेहतर समझ में आया होगा। Thank you.